बहुत सारे स्टूडेंट्स जिन्होंने central silk board upper division clerk के लिए अप्लाई करा हुआ है, तो उनका एक रिक्वेस्ट था कि सर इसका क्या syllabus है वो आप मुझे एक बार बता देते हैं तो बेटर होता। तो इस वीडियो में हम लोग इसी के syllabus के बारे में बात करेंगे। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक इसका फॉर्म फिलअप नहीं करा है तो I think 8 या 9 जनवरी 2023 इसकी लास्ट डेट है। सिंपल ग्रेजुएशन की रिक्वायरमेंट है इस पोस्ट के लिए। Central silk board upper division clerk की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। बाकी और भी इसके अंदर पोस्ट है और उसकी क्वालिफिकेशन अलग-अलग है। यहाँ पे आपको यहाँ पे एक लिंक दिख जाएगी इस पोस्ट में, central silk board recruitment notification 2023 के नाम से। आप पूरा डिटेल में चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन का लिंक भी मिल जाएगा, आपको ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी मिल जाएगा, अप्लाई करने का भी लिंक मिल जाएगा, तो आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। तो जिन बच्चों ने अप्लाई करा था वो syllabus के लिए वरिड थे कि syllabus क्या है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है इस पोस्ट के लिए। तो यहाँ पे आपको पूरा syllabus मिल जाएगा। थोड़ा सा एग्जाम पैटर्न समझ लेते हैं। Central Silk Board का जो यूडीसी का जो पेपर होने वाला है, इसके अंदर टोटल 120 क्वेश्चंस होंगे। हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा, मतलब 1 मार्क्स का हर, हर क्वेश्चन होगा और नेगेटिव मार्किंग 0.25 की होगी। सेक्शनल टाइमिंग है इस पूरे एग्जाम में, तो कहीं ना कहीं सेक्शनल टाइमिंग की वजह से डिफिकल्टी लेवल थोड़ी सी बढ़ जाएगी। सेक्शन 4 सेक्शन में डिवाइड है पूरा का पूरा पेपर, यूडीसी का पेपर। सेक्शन ए में जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग के क्वेश्चंस होंगे, सेक्शन बी में जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन होगा, सेक्शन सी में न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड का क्वेश्चन होगा और सेक्शन डी में इंग्लिश कंप्रीहेंशन का क्वेश्चन होगा। हर सेक्शन में 30 क्वेश्चंस होंगे और इस 30 क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको 30 मिनट्स का टाइम मिलेगा। टोटल 120 क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए 120 मिनट यानी कि 2 घंटे का समय मिलेगा। यानी देखा जाए तो हर क्वेश्चंस के लिए 1 मिनट, ठीक है। तो, अ, इंग्लिश के केस में या फिर जनरल अवेयरनेस के केस में ये पॉसिबल है, लेकिन जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग के केस में जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए पॉसिबल नहीं होगा, बहुत सारे सारे स्टूडेंट्स के लिए ये पॉसिबल होगा। लेकिन क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड या न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड वाला जो सेक्शन है, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो है उन्हें थोड़ा सा, अ, दिक्कत होगी कि 30 क्वेश्चंस को 30 मिनट में करना है। कभी-कभी क्या होता है क्वेश्चंस थोड़े से टिपिकल हो जाते हैं, कभी-कभी बच्चे फंस जाते हैं क्वेश्चंस में कि कैसे सॉल्व करना है, तो इसी में टाइम चला जाता है। और सेक्शनल टाइमिंग में थोड़ा सा गड़बड़ होता है। सेक्शनल टाइमिंग में क्या होता है, आपको जनरल अवेयरनेस के लिए 30 मिनट मिले हुए हैं, तो आप 15 मिनट में भी सॉल्व कर दोगे तो भी 15 मिनट बेकार ही जाने वाला है वो। नाउ यहाँ पे syllabus की अगर मैं बात करूं तो इस पूरे syllabus में जो पहले जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग है, इसके अंदर जो नॉर्मल एसएससी सीजीएल का syllabus है वही दिया हुआ है, कुछ स्पेशल नहीं है यहाँ पे, ठीक है। चीजें टर्म्स जो है थोड़ी अलग से आपको मिलेंगी, लेकिन इस टर्म्स को मॉडिफाई करने के लिए मैंने एक जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग का syllabus पूरे खोल के बताया हुआ है एक ब्लॉग पोस्ट में, तो आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएगा। आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो हर एक टॉपिक के अंदर क्या होता है वो मैंने बहुत डिटेल में बताया हुआ है। उसके बाद अगर नीचे आओगे आप तो जनरल अवेयरनेस का सेक्शन मिलेगा। जनरल अवेयरनेस का सेक्शन इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे करंट अफेयर्स इन्होंने सबसे पहले मेंशन करा हुआ था। स्पोर्ट्स जो है नेक्स्ट टॉपिक है, तो आपको स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस भी मिल सकते हैं स्पोर्ट्स से रिलेटेड। हिस्ट्री यहाँ पे एक और टॉपिक मेंशन करा गया है, आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चंस होंगे। आर्ट एंड कल्चर पर आपको पूरा का पूरा नोट्स मिल जाएगा Nishant eAcademy के वेबसाइट पर। ज्योग्राफी के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इकोनॉमिक्स है, पॉलिटी एंड इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, गवर्नमेंट स्कीम्स पर बेस्ड क्वेश्चंस पूछा जाएगा, साइंस एंड टेक पर बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब इन्होंने सिर्फ साइंस एंड टेक मेंशन करा हुआ है, तो आप समझ लो कि आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी तो पढ़नी ही है, साथ में कंप्यूटर भी पढ़ना है और आपके पास दूसरा ऑप्शन नहीं है यहाँ पे। ना यहाँ पर अगर आप देखो तो एक जनरल स्टडीज पर बेस्ड मेरा एक कोर्स है जहाँ पे सारी चीजें मैं कवर करवा रहा हूँ वीडियो के फॉर्म, फॉर्मेट में, तो आपको जानना होगा इस पूरे कोर्स के बारे में तो आप यहाँ पे एक लिंक गिवन है, आप इस पे क्लिक करोगे तो आप रीडायरेक्ट हो जाओगे मेरी, अ, जो websites है जहाँ पे कोर्सेस वगैरह सब सेल होते हैं वहां पर, नहीं तो आप ऐप के थ्रू भी चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट मेरा न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड का syllabus. न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के syllabus में आपको दो चीजें ध्यान में रखनी है कि आपको अर्थमेटिक के सारे टॉपिक्स करने हैं और नंबर सिस्टम पूरा कवर करना है। इन्हीं दोनों टॉपिक से क्वेश्चंस होंगे। आपको यहाँ पे मेंसुरेशन के क्वेश्चंस, ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस ये सब देखने को नहीं मिलेगा, इन्होंने मेंशन नहीं करा हुआ है। और इन्होंने एक लाइन साफ-साफ मेंशन करी हुई है कि जो भी चीजें मिलेंगी वो टेन प्लस टू लेवल के स्टैंडर्ड का होगा। मतलब जो Upper Division Clerk के लिए अगर आप, अ, CSB यानी central silk board के UDC के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको क्वेश्चंस का जो स्टैंडर्ड मिलेगा वो टेन प्लस टू लेवल का मिलेगा। नाउ इंग्लिश के अंदर जो है English passage, one word substitution, idioms and phrases, synonyms and antonyms, grammar based error detection के questions, filler and sentence rearrangement के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो ये पूरा था टॉपिक वाइज मैंने मेंशन कर दिया है कि syllabus में क्या है। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा अपने इस चैनल पे, तो आपको वहां पे एक ओवरऑल आइडिया मिल जाएगा कि इस तरीके के क्वेश्चंस आते थे। ठीक है, सो यहीं पे आपको एक download का लिंक मिल जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे आप download कर सकते हैं डायरेक्टली पीडीएफ को। सो, और कोई भी डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछिएगा। Thanks for watching this video and wish you good luck for your paper.